सरस्वती विद्या मंदिर महिला महा विद्याले में शनीवार को कमल शक्ती अभियान का आयोजिन किया गया कारिकरम के मोकतिती भारती जन्तापार्टी महिला मोर्चा की परदेश अध्यच दरशना सिंग का महिला मोर्चा की पतादीकारियों और कारिकरताओं ने स्वागत किया महिला मोर्चा की परदेश अध्यष ने कहा कि आज का करिक्राम पूरे उत्तर परदेश में भारती जनता पार्टी महिला मोर्चा की तरफ से विधान सभा अस्तर पर सम्मेलन हो रहा है उसके लिए मैं आई हूँ हमारी महिला मोर्चा की टीम शुरू से ही जोश में है करिक्रा में पूर महा पौर अंजु चोदरी, पूर महा पौर डॉक्तर सत्या पांडे, राज महीला आयोग किस दरस निर्मलाद देवी, दिर्वेदी, बीज़ेपी महीला मोर्चा के महानगर अधेश नेहाच चोदरी, महामंत्री चितरा देवी, श्वेता सिंग, साहिद मही स्वांदाता से बात करते हुए बीजेपी महिला मोर्चा के परदेश अध्याश दर्शना सिंग ने कहा तक हुए मेरा में कहा हैं, आमधिजा परदेश की अध्याश दर्शना साय मेरा मोष्छ शाया ओंदा हा परदेश से अध्याश हैसे, भrнож कि आगे हमी जो le safer से ने चाहरे हैं मब नुग ले चाह अगे साथ आदरनीय सप्री मुहां नगरच जिए रामशु वर्तों जी उन्था मुठाम भूर्ण पूर्पाद और आदरनीय डाफ्टर सथ्या पहने जी का इस मन से हम लोग आतिक अभी जबत अभी ननदन मन से करती हूँ पूरे उत्तर प्रदेश में बारती जनता पार्टी महिला मोर्चा के इतरब से विदान से बाइस तरफ पे सम्मेलन हो रहा है, पूरे उत्तर प्रदेश में में उसलिए आई, आज आप मुक्य अतिति के तौर पे, और रही बात आप जोश वरने की, तो हमारी महिला मोर्चा के टीम शुरू से ही जोश में है, बारती जनता पार्टी, जनता बारती जनता पार्टी, प्रियंका जी तो शुरू से ही काम कर रही थी वहाँ, अभी महासची बना दिया गया, उन से हमें कोई डर नहीं है, हमारी महिला मोर्चा के टीम हर बूट पे, और वादे तो गाई यह करती है तो इसको पूरा भी करती है और आपको मैं बतादूं अभी हमाने कि बूत हस्तर पे महिला मोर्चा की जो बहने हैं हर बूत पे पांस सक्रिय कारिकरता है हमारी आज की डेट में तेहना आते हैं और ये जो सम्मेलन हो रहे हैं पूरे उत्तरदेश में हो रहे हैं विधान्स बहस तरके और इस सम्मेलन के दौरा हम जो सरकार की योजना हैं चाहे केंद्र की हो चाहे उत्तरदेश सरकार की वो लोगों तक पहुचाने की कोशिश कर रहे हैं कि किस तरह से खासकर महिलाओं के हुए जो लेकर जो समयलन हो रहे हैं तो यह अपने आप बात बासार प्रॉट उन बात बातों का हो रहे हैं कि हमारे जो मेला कारे करता हैं आपको मैं बता दो मुझे गरव है अपने ऐसे टीम पर अगर फोड़ी कम्यांभी होंगी तो वो कभी कहती नहीं है अब जोश के साथ वो काम कर रही है यह आपको यह तीम पूरी दिख रही होगी जोश के साथ कि पिछले दो गंटे से इंतजार कर रही है और इनका जोश आप भी देख रहे होंगे तो इनकी कोई शिकायत नहीं होती है थोड़ी बहुत है तो वो खुद अपने आप उससे निपट लेती है